Hello friends, welcome back to my channel. This is your friend Karan. तो आज इस वीडियो में हम देखेंगे कि हम options trading करना स्टार्ट कैसे कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं अपने एम स्टॉक का ऐप खोल लेता हूँ। जैसे कि आप देख सकते हो ये मैंने एम स्टॉक का ऐप खोल लिया है। और दोस्तों इसमें आपको लॉगिन कर देना है। अगर आपके पास एम स्टॉक का डीमैट अकाउंट नहीं है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, पिन कमेंट में भी है, उसको आप क्लिक करके अपना डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं एम स्टॉक में। और फिर इस टाइप का आपको इंटरफेस दिखेगा जो आप फिलहाल मेरे स्क्रीन पर आप देख सकते हो गाइस। तो इसमें मैं सबसे पहले आपको समझाऊँ तो नीचे आप देखोगे तो होम लिखा हुआ है, ये होम में सारी चीज़ें जो है वो भी एक्सप्लेन करूँगा। फिर हम पोर्टफोलियो में आ जाते हैं। आप जैसे ही कोई स्टॉक्स खरीदोगे तो आप इक्विटीज़ लोगे तो आपको इधर इक्विटी के सेगमेंट में दिखाएगा, जो भी आपका प्रॉफिट लॉस होगा वो भी दिखाएगा, कितनी क्वांटिटीज़ कौन से इक्विटी की पड़ी है वो हर चीज़ आपको बताएगा, उसकी जो वैल्यू है वो बताएगा। फिर Mutual Funds लोगे तो Mutual Funds के कॉलम में आ जाएगा और नीचे कैश अवेलेबल जो होएगा वो आपको इधर दिखाई देगा। तो फिलहाल जैसे कि आप देख सकते हो मेरे में कुछ कैश अवेलेबल नहीं, जैसे जीरो दिखा रहा है। और फिर ये नीचे आप देखोगे तो वॉच लिस्ट का फंक्शन है, इस वॉच लिस्ट को भी आप रीनेम कर सकते हो। वॉच लिस्ट में आप यहाँ पे स्टॉक्स ऐड कर सकते हो, वॉच लिस्ट आप बना सकते हो इसमें। और फिर नीचे राइट साइड पर देखोगे तो इधर आप जितने भी ऑर्डर्स आप प्लेस करोगे, अगर वो पेंडिंग होगा तो पेंडिंग ऑर्डर में दिखाएगा, अगर ऑर्डर एग्जीक्यूट हो चुका होगा तो एग्जीक्यूटेड ऑर्डर्स में दिखाएगा। तो इधर फिलहाल सारे के सारे आपको ऑर्डर्स दिखाएगा। और नीचे राइट साइड पर जो सबसे लास्ट ऑप्शन है वो पोजीशंस का है। तो फिलहाल कोई पोजीशन ओपन नहीं है इसलिए यहाँ पे कुछ दिखा नहीं रहे, पर देन यहाँ पे टोटली आपको पोजीशन दिखाई देंगे। अब हम आ जाते हैं, एक डेमो मैं आपको दूंगा, कुछ ऑप्शन बाय भी करके बताऊंगा। ये यहाँ पे मेरा प्रॉफिट हो गया लॉस हो गया वो मुझे नहीं पता है, लेकिन मैं खाली आपको एज डेमो पर्पस दिखा रहा हूँ, क्योंकि इसमें मैं कोई एनालिसिस करके बाय या सेल नहीं करने वाला हूँ, जस्ट एक डेमो के लिए आपको दिखाने वाला हूँ। सबसे पहले आप देखोगे तो फंड्स नहीं है मेरे में, तो सबसे पहले मुझे फंड ऐड करने पड़ेंगे। तो एक काम करते हैं, हम एक टेन थाउजेंड रुपीज़ का छोटा फंड ऐड कर देता हूँ मैं इसमें। तो गाइस आप देख सकते हो टेन थाउजेंड रुपीज़ का फंड मैं ट्रांसफर कर दिया और टेन थाउजेंड रुपीज़ मेरे अकाउंट में क्रेडिट अभी दिखा भी रहा है ऊपर टोटल एसेट्स में। और ये वो कैश वैल्यू है जो मेरे अकाउंट में फिलहाल पड़ी हुई है और इससे मैं अब चाहे तो ट्रेड ले सकता हूँ। जैसे मैं काम करता हूँ निफ्टी, अभी आप इधर देख रहे हो निफ्टी का ही मेरे को ऑप्शन ट्रेड करने की ट्राई करता हूँ और एक डेमो आपको देता हूँ कैसे हम कर सकते हैं। इधर आप देख रहे हो nineteen thousand one thirty one का प्राइस फिलहाल चल रहा है, तो निफ्टी को मैंने ओपन कर लिया। अगर आपको इसे कॉन्स्टिट्यूएंट्स देखने हैं कि कौन कौन से स्टॉक्स हैं निफ्टी में, तो ये सारे इधर लिस्ट आ गए हैं, कौन से कितने स्टॉक्स बढ़ रहे कितने घट रहे हैं, आप सारा इधर से ही देख सकते हो। और इधर व्यू ऑप्शन चेन, अगर आपको ऑप्शन चेन देखनी है, जैसे ऑप्शन चेन भी एक्चुअली एक एनालिसिस कर सकते हो ऑप्शन चेन यूज़ करके अगर आपको trading करनी है options में तो, तो कमिंग वीडियो में ऑप्शन चेन आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर लूंगा। सब्सक्राइब कर लेना, बेल नोटिफिकेशन दबा देना। ऑप्शन चेन का भी बहुत अच्छा एक वीडियो लेके आऊँगा आपके लिए नेक्स्ट वीडियो। सो एनीवेज फिलहाल आप देख सकते हो ये पूरा ऑप्शन चेन आ गया और एट द मनी जो फिलहाल चल रहा है नाइनटीन वन फिफ्टी, उसका प्राइस एटी एट रुपीज़ कॉल का चल रहा है और एटी फोर रुपीज़ पुट का चल रहा है। और गाइस जो ओपन इंटरेस्ट है वो भी आप देख सकते हो, जो एक्सट्रीम लेफ्ट साइड का कॉलम है फर्स्ट कॉलम, उसमें ओपन इंटरेस्ट कॉल साइड का है और जो लास्ट कॉलम है राइट साइड पे उसमें आप देख सकते हो उसमें आपको ओपन इंटरेस्ट पुट साइड का दिखा रहा है। एज अ बायर हमें लगता है कि मार्केट नीचे जाने वाला है तो हम पुट ऑप्शन कहीं ना कहीं बाय करते हैं। और अगर एज अ सेलर आप ऑप्शन बाय भी कर सकते हो सेल भी कर सकते हो, तो ऑप्शन सेलर के नज़रिए से आप देखोगे तो अगर आपको लगता है मार्केट ऊपर जाने वाला है या यहीं का यहीं रहेगा तो आप जो है वो पुट ऑप्शन सेल कर सकते हो। और आपको अगर लगता है मार्केट नीचे जाएगा या इधर का इधर ही रहेगा तो आप कॉल ऑप्शन सेल कर सकते हो। आपको प्रोबेबिलिटी जो विन की है वो ऑप्शन सेलर के पास ज़्यादा होती है ऑप्शन बायर से।
बट देन काफ़ी लोग ऑप्शन बाइंग ही ज़्यादा प्रीफर करते हैं क्योंकि उसमें कैपिटल कम लगता है, ऑप्शन बाइंग में कैपिटल ज़्यादा लगता है गाइस। तो एनीवेज फिलहाल मैं आपको ऑप्शन बाय करके एक खाली डेमो देता हूँ। तो सपोज करता हूँ 19,150 का एट द मनी प्राइस चल रहा है, लेकिन मुझे थोड़ा सा इन द मनी अगर ऑप्शन बाय करना है या 19,100 सिलेक्ट कर लेते हैं। 19,100 सपोज करते हैं मुझे बाय करना है, तो ये मैंने ओपन कर लिया, इस टाइप का इंटरफेस खुल लिया है। ऊपर आप देखोगे तो निफ्टी 119.90 जो करंट मार्केट प्राइस चल रहा है अभी, जो फ्लक्चुएट हो रहा है मार्केट, उस हिसाब से आपको ऊपर प्राइस भी दिखाया जा रहा है और 31% अभी फिलहाल आज प्लस है, ये आपको ऐसा बताया जा रहा है। और इधर आप देखोगे तो दो टाइप के प्रोडक्ट आपको देख रहे हैं, एक इन्वेस्ट और एक डे ट्रेड। डे ट्रेड का मतलब ये Intraday पोजीशन है, 325 ऑटो स्क्वायर ऑफ हो जाती है अगर आप स्क्वायर ऑफ नहीं करते हो तो। और इन्वेस्ट का मतलब आपको अगर कैरी फॉरवर्ड करके जानी है पोजीशन तो आप उसको सिलेक्ट कर सकते हो। तो सपोज करते हैं मैं फिलहाल डे ट्रेड सिलेक्ट कर लेता हूँ और क्वांटिटी फिफ्टी, फिफ्टी मतलब ये एक सिंगल लॉट के लिए, एक लॉट में फिफ्टी क्वांटिटी आती है। अगर आपको दो लॉट बाय करना है तो आप उसको वन हंड्रेड कर सकते हो, ऐसे टेन लॉट्स बाय करने हैं तो फाइव हंड्रेड भी कर सकते हो। तो फिलहाल हम फिफ्टी क्वांटिटी से ही बाय करने की ट्राई करेंगे। एट द मार्केट मतलब मार्केट प्राइस जो चल रहा है उस पर मैं बाय करना चाहूँगा। अगर मुझे मार्केट प्राइस में नहीं बाय करना है तो मैं इधर अपना लिमिट ऑर्डर भी लगा सकता हूँ। सपोज करते हैं वन हंड्रेड सिक्सटीन चल रहा है, मुझे वो एक सौ दस पे ही चाहिए तो मैं अपना लिमिट ऑर्डर डाल के रख सकता हूँ। एक सौ दस में मुझे ये बाय करना है, अगर वन हंड्रेड टेन का प्राइस आएगा तो मुझे वो मिल जाएगा, वरना वो ऑर्डर अपने आप कैंसिल हो जाएगा डे एंड पे। तो मैं फिलहाल एट द मार्केट करके बाय करने की ट्राई करता हूँ और स्टॉप लॉस लिमिट भी आप लगा सकते हो, मैं फिलहाल वो नहीं लगा रहा हूँ। और नीचे आप इसमें देख सकते हो required margin one lakh six thousand बता रहा है। एक्चुअली मैंने ऊपर सिलेक्ट सेल को सिलेक्ट किया हुआ है, सेल में मार्जिन ज़्यादा लगता है, बाय में खाली प्रीमियम पे करना पड़ता है, सेल में लेकिन आपको एज अ मार्जिन एक अमाउंट पे करना पड़ता है। तो ये वन लाख सिक्स थाउजेंड जो है ये सेल का मार्जिन है, अगर मुझे एक लॉट सेल करना है तो अब मैं इसको बाय पे ले आता हूँ, तो मुझे बाय करना है तो बाय में इसमें अब मैं वापस इसको रिफ्रेश करता हूँ तो five thousand seven hundred seventy nine मतलब ऑलमोस्ट फाइव थाउजेंड एट हंड्रेड के आसपास आ, मुझे ये प्रीमियम बाय करने को मिल रहा है। अगर मैं deep out of the money जाऊँगा तो और सस्ता हो जाएगा, लेकिन प्रोबेबिलिटी और जो चांसेस होते हैं पैसा कमाने के उतने कम हो जाते हैं। और इधर आप देख सकते हो अवेलेबल मार्जिन टेन थाउजेंड है और फिलहाल मार्जिन रिक्वायर्ड जो है वो इतना है, तो मैं बाय जाके कर लेता हूँ। और आप इधर देखोगे तो ऑर्डर वॉज प्लेस सक्सेसफुली। अगर मुझे व्यू ऑर्डर जाके करना है तो मैं व्यू ऑर्डर पे क्लिक कर लूँगा। तो इधर पेंडिंग ऑर्डर्स में देख रहे हो कुछ भी नहीं बता रहा है क्योंकि कोई पेंडिंग ऑर्डर नहीं था, ये मेरा एक मार्केट ऑर्डर पे था, तो ये एग्जीक्यूटेड ऑर्डर में दिखाएगा। अगर मैंने प्राइस नीचे का रखा होता कि मुझे ये प्राइस से बाय करना है, ऐसा कोई ऑर्डर डाला होता तो वो पेंडिंग ऑर्डर में दिखाता जब तक वो एग्जीक्यूट नहीं होता। अब ये डायरेक्ट एग्जीक्यूट हो गया, इससे आप देख सकते हो ये एग्जीक्यूटेड ऑर्डर्स में आ चुका है। अब हम पोजीशन पे जाके देखते हैं तो इस पोजीशन में फिलहाल ये सेवनटीन रुपीज़ का या टेन रुपीज़ का प्रॉफिट दिखा रहा है, ऊपर नीचे फ्लक्चुएट करता रहेगा जैसे मार्केट हिलेगा। अब ये मैंने आपको खाली एक डेमो पर्पज़ के लिए दिखाया है, इसमें कोई बाय या सेल करके मेरे को पैसा प्रॉफिट या लॉस करने की कोशिश नहीं कर रहा हूँ यहाँ पे। तो this was just an explanatory video demo के लिए गाइस। तो अब अगर मुझे ये पोजीशन सपोज करते एक प्रॉफिट मिल रहा हो, मुझे एग्जिट करनी है या लॉस में या प्रॉफिट में कभी भी आपको ये पोजीशन एग्जिट करनी है तो आप इसको इधर ओपन इस पर टैप करोगे तो इस टाइप का आपको एक इंटरफेस खुल जाएगा। उसमें आप ये देखोगे ऐड की ऑप्शन भी है, एग्जिट का ऑप्शन भी है। तो इसमें मैं ये एग्जिट पे क्लिक करता हूँ और इधर जाके आप देखोगे सेल, तो ये सेल जैसे ही मैंने करूँगा ऑर्डर वॉज प्लेस सक्सेसफुली, बहुत ही फास्ट एग्जीक्यूट हो जाता है। और व्यू ऑर्डर में जाके देखूंगा तो एग्जीक्यूट हो चुका है।
ये आप बाई प्राइस देखोगे तो 114.80 पे मैंने बाई किया था और ये 117.15 पे मैंने इसको सेल कर दिया। पोजीशन में जाके देखेंगे तो ये 117.50 रुपीज़ का प्रॉफिट हुआ है। अब ये जो प्रॉफिट है दोस्तों, ये नेक्स्ट दिन मार्केट शुरू होने से पहले विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स आपके अकाउंट में क्रेडिट हो जाता है। ऑफकोर्स जो गवर्नमेंट टैक्सेस और चार्जेस होते हैं वो कट जाते हैं। इसमें मुझे ब्रोकरेज तो नहीं लगने वाला है क्योंकि मैंने जो एम स्टॉक में अकाउंट ओपन किया उसमें nine ninety nine plus G S T upfront ही एक बार पे कर दिया था। अगर आप वो एक बार पे कर देते हो तो लाइफ टाइम के लिए आपको कोई ब्रोकरेज नहीं लगता है। जीरो ब्रोकरेज पे आप लाइफ टाइम ट्रेड कर सकते हो। मेरे में अकाउंट में तो इनफैक्ट कोई ए एम सी चार्जेस भी नहीं लगते हैं क्योंकि उसका additional nine ninety nine plus G S T भी मैंने पे किया हुआ है। तो ना ही मुझे लाइफ टाइम इसमें ब्रोकरेज लगता है, ना ही लाइफ टाइम को ए एम सी चार्जेस लगते हैं। जितने भी गवर्नमेंट टैक्सेस और अदर चार्जेस है वो सारे मुझे यहाँ पे लगेंगे, सिर्फ ब्रोकरेज बिल्कुल नहीं लगेगा गाइस। तो so guys this was the demo कि आप option trading करने के लिए एम स्टॉक को कैसे यूज़ कर सकते हो। अगर आपको अकाउंट ओपन करना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, पिन कमेंट में भी है, वो डायरेक्ट अकाउंट ओपनिंग की लिंक है, उसको क्लिक करके आप अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं एम स्टॉक में। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर प्रेस करना। जल्दी मिलेंगे, अपना ख्याल रखिए, अपने माता पिता का खास ख्याल रखिए क्योंकि उनका आशीर्वाद आपके सिर पे बना रहेगा दोस्तों, तो जिंदगी में सफलता हर जगह बहुत ही आसानी से मिलेगी। टेक केयर, सी या।
Investments in securities markets are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.